दोस्तों, जैसा कि आपको पता है, गूगल ने अपने ऐप gmail में एक नया update दिया है, जिसमें कि उसने google meeting app को gmail में ही ऐड कर दिया है, जिसमें कि हम google meeting app को बिना इंस्टॉल किए अपने gmail app में ही यूज कर सकते हैं। हमें इसके लिए google meeting app को इंस्टॉल नहीं करना पड़ेगा और हम डायरेक्ट इससे मीटिंग अटेंड कर सकते हैं। पर दोस्तों, जो google meeting app का यूज नहीं करते या कहें इसकी ज़रूरत नहीं पड़ती, वो परेशान है कि ये क्या आ गया और हम इसे कैसे हटा सकते हैं। तो दोस्तों, आज के इस video में मैं आपको बताऊंगा कि आप अपने gmail app से google meeting app को कैसे हटा सकते हैं। तो दोस्तों, जानने के लिए इस video को पूरा ज़रूर देखिए। मैं आपको पूरा प्रोसेस बाय प्रोसेस बताऊंगा, जिससे कि आप इसे आसानी से हटा सकते हैं, वो भी इजीली तरीके से। तो दोस्तों, चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों, मैं हीरा सिंह आपका स्वागत करता हूं अपने चैनल Technical Heera में। दोस्तों, चलिए इसके लिए
तो दोस्तों इसके लिए आपको अपने मोबाइल का gmail ओपन कर लेना है और इसके बाद आप देख सकते हैं कि यहाँ पर मुझे मीट का ऑप्शन दिखाई दे रहा है और इसे मुझे हाइड करना है। तो मैं यहाँ पर सिंपली 3 लाइन पर क्लिक करता हूँ और इसके बाद यहाँ पर मुझे सबसे लास्ट में सेटिंग का ऑप्शन मिल जाएगा, इस पर मैं क्लिक करता हूँ। और इसके बाद आप देख सकते हैं कि मेरे में 2 ईमेल लॉगिन हैं। तो मैं इसमें से जिस ईमेल में यह हटाना चाहता हूं उस पर क्लिक कर लेता हूं और इसके बाद मुझे कुछ इस तरह का ऑप्शन मिल जाएगा। तो मैं यहां से नीचे स्क्रॉल करते हुए आता हूं और यहां पर मुझे मीट का ऑप्शन मिल जाएगा। यहां पर आप देख सकते हैं कि सही टिक लगा है, तो मैं इसे सिंपली अनटिक कर दूंगा। और इसके बाद आप देख सकते हैं कि यह डायरेक्ट बाहर आ चुका हूं। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि जो मीट का है ऑप्शन है वो हट चुका है। आप देख सकते हैं कि मैं फिर से बैक होता हूं और फिर से इसे ओपन करता हूं तो आप देख सकते हैं कि यहाँ से मीट का ऑप्शन हट चुका है। और दोस्तों, अगर आप मीट का ऑप्शन फिर से लाना चाहते हैं तो आप उसी प्रकार फिर कर सकते हैं। 3 डॉट पर जाना है, इसके बाद सेटिंग पर जाना है और इसके बाद जिस ईमेल है उसको सिलेक्ट करना है और इसके बाद यहाँ पर आपको मीट का ऑप्शन मिल जाएगा, इस पर टिक कर देना है। और इसके बाद आप यहाँ पर फिर आ जाएंगे सामने वाले पेज पर और यहाँ पर आपको फिर से मीट का ऑप्शन मिलने लगेगा।
हमारी जानकारी आपको यूजफुल लगी हो और हमारा वीडियो आपको पसंद आया हो तो आप इस वीडियो को लाइक कर दीजिए, साथ ही साथ इसे शेयर कर दीजिए जिससे कि इस वीडियो की जानकारी सभी लोगों तक पहुंच सके। और दोस्तों, अगर आप मेरे चैनल में नए हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिए जिससे आपको लेटेस्ट वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल सके। तो मिलते हैं जल्द ही एक नए वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।